हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, छंद की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आपके एग्जाम में आप सभी लोगों को पता है कि हिंदी के 50 क्वेश्चंस आएंगे और उसमें कम से कम दो प्रश्न आपके एग्जाम में छंद के भी पूछे जाएंगे। तो पूरी क्लास देख लेना, इससे बाहर नहीं आएगा प्रश्न, ये मेरी गारंटी है। बट पूरे प्रश्नों को नोट भी कर लेना है आपको, ठीक है, अच्छे से रिवीजन कर लेना है। चलिए स्टार्ट करें क्लास को। सभी को गुड आफ्टरनून। वीडियो को लाइक कर दो, सबसे पहला कार्य है, और शेयर कर दो, क्योंकि इसका नोटिफिकेशन, इस क्लास का नोटिफिकेशन किसी के पास नहीं गया होगा, तो शेयर करेंगे ताकि सभी बच्चे जुड़ सकें, चलिए उनको भी हेल्प मिल सके। और ये हिंदी की आज लास्ट क्लास है, टॉपिक वाइज क्लास की बात करें तो, ठीक है, क्योंकि सारे टॉपिक्स में कवर करा दिया हूँ, ठीक है, तो जाके देख लेना जो भी आपका टॉपिक छूट गया हो। और ये 160 वाला Crash course है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी भी लिंक दे दिया हूँ, परचेज कर लेना, ठीक है। चलिए कुछ यहाँ पे पॉइंट है, जैसे इनको नोट कर लेने हैं। इसकी पीडीएफ भी आपको मैं टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा, आप लोग जो हैं ज्वाइन होके वहाँ से आप लोग डाउनलोड करके एंड इसकी जो है नोट्स बना सकते हैं। अभी 50 क्वेश्चन भी सॉल्व कराऊंगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है। चलिए कुछ इसको आप लोग देखेंगे तो कुछ समझ में आएगा। जैसे छंद की सर्वप्रथम चर्चा कहाँ हुई है, तो ऋग्वेद में हुई है, ठीक है। अब तुक को छंद का क्या कहा जाता है, प्राण कहते हैं। क्या कहते हैं? तुक को छंद का प्राण कहते हैं। छप्पय अवधि का क्या है, निजी छंद है। इन सारे पॉइंट को नोट कर लेना है, ठीक है। छंद के अंग पूछे तो 7 अंग हैं, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट यहाँ पे देख सकते हैं कि छंद शास्त्र की प्रथम पुस्तक छंद सूत्र जो है, यानी कि छंद शास्त्र है, जिसके प्रणेता आचार्य पिंगल मुनि हैं, इसे पिंगल शास्त्र भी कहा जाता है, ठीक है ना। इसके प्रणेता कौन है छंद शास्त्र के? पिंगल मुनि। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। अब वर्ण और मात्रा के विचार से छंद के 4 भेद हैं, कौन कौन से? वार्णिक, वार्णिक वृत्त छंद, वार्णिक छंद एंड मुक्तक छंद, ठीक है। तो इनको आप लोग नोट कर लेना अलग से। चलिए, दोहा का उल्टा सोरठा होता है। क्या होता है? दोहा का उल्टा सोरठा होता है, ठीक है। उसके बाद छंद से संबंधित गणों की संख्या कितनी होती है? 8 होती है। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा के नोट कर लेना। कई बार अपनी प्रैक्टिस सीट की क्लास में भी मैं करवा चुका हूँ, ठीक है, ये क्वेश्चन, और पूछा भी गया है ये प्रश्न, ऐसा नहीं है, ठीक है। चलिए उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं अगला पॉइंट है कि प्रायः छंद में 4 चरण होते हैं। कितने चरण होते हैं? 4 चरण होते हैं, और किंतु कुछ छंदों में 4 से अधिक चरण भी होते हैं, ठीक है। और चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? 16 मात्राएं होती हैं। यह क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं, तो 16 मात्राएं होती हैं, ठीक है। अब पूछें कि एग्जाम में कि दोहा छंद में कितने चरण होते हैं? 4 चरण होते हैं। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कुंडलीय छंद में प्रथम व अंतिम शब्द जो होते हैं वो समान होते हैं, ठीक है। एक एक पॉइंट नोट कर लेना आप लोग। छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं? यति कहते हैं, ठीक है। और मात्रिक छंदों में 2 प्रकार की मात्राएं होती हैं, कौन कौन सी? ह्रस्व और दीर्घ, ठीक है। दोहे और रोले को क्रम से मिलाने पर कुंडलीय छंद का जो है निर्माण होता है, ठीक है।
रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे, मोती मानस शून, इसमें कौन सा छंद है? दोहा है, ठीक है। चलिए, ये बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। श्री गुरु चरण सरोज रज, निज मन मुकुर सुधारी, बरनो रघुवर विमल जस, सोदायक फलचारी में दोहा है आपका, ठीक है, दोहा छंद। और इसमें भी आपका है, इसमें भी, इसमें भी, इनको सबको नोट करिए आप लोग, फटाफट नोट करिए। स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, नहीं तो इसकी जैसे ही क्लास खत्म होगी तो मैं इसकी तुरंत पीडीएफ जो है अपने टेलीग्राम ग्रुप पे सेंड कर दूंगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड करके इनको नोट कर लेना, ठीक है, सब नोट कर लेना। उसके बाद ये छप्पे, ये विषम मात्रिक छंद है, ऑप्शन दे देगा कि इसमें से विषम मात्रिक छंद कौन सा है, तो छप्पे पे आपको टिक कर देना है, ठीक है। और गीतिका छंद में 26 मात्राएं होती हैं तथा 14 और 12 पर यति होती है, ठीक है। कुंडलिया एवं छप्पे छंद में 4 चरण होते हैं, ठीक है। चलिए अब हम 50 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। एक छंद में कितने चरण होते हैं बताइए सब लोग। एक छंद में कितने चरण होते हैं? पहला का जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी बच्चे। चार, बहुत अच्छे हैं, तो पहला का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, जहां छंद में सभी चरण समान होते हैं उसे क्या कहा जाता है? Very very most important question है। जहां छंद में सभी चरण समान होते हैं उसे क्या कहा जाता है? बताइए भाई सब लोग, उसे क्या कहा जाता है? सममात्रिक छंद कहते हैं। क्या कहते हैं? सममात्रिक छंद कहते हैं, ठीक है। दोहा के जो है प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन सभी प्रश्नों को आपको नोट करना है, ठीक है। बताइए, दोहा के प्रथम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तेरह मात्राएं होती हैं। तीसरा का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, दामनी दमक रह न घन माही, खल के प्रीति जगह घिर नाही में आपको बताना है कौन सा छंद है। चौथा का जवाब दीजिए सभी बच्चे। तो इसमें देखिए आपका चौपाई छंद हो जाएगा, ठीक है ना। चौथा का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कुंडलीय छंद में कितने चरण होते हैं बताइए? कुंडलीय छंद में कितने जो है चरण होते हैं कुंडलीय छंद में? तो कुंडलीय छंद में कितने चरण होते हैं? छह चरण होते हैं, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं बताएंगे सभी बच्चे? चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं?
तो चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? सोलह मात्राएं होती हैं। ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। इन सभी प्रश्नों को नोट कर लेना आप लोग, ठीक है। चलिए इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। जो मात्रिक समछंद हैं, प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं, उसे कहते हैं क्या? जो मात्रिक समछंद हैं, प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं, उसे कहते हैं क्या? उसे चौपाई कहते हैं। क्या कहते हैं? चौपाई छंद कहते हैं, ठीक है। श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधार बरनो रघुवर विमल जस दो दायक फलचार में छंद हैं। अभी मैंने करवाया था ना स्टार्टिंग में, तो इसमें आपका कौन सा है छंद? दोहा छंद हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। मोह को हुई वाचाल, इसको भी मैंने बताया अभी, तो इसमें आपका सोरठा छंद हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे अभी ये श्री गुरु चरण सरोज वाला और ये वाला भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको दोनों को नोट करना है आपको, ठीक है। प्रत्येक चरण में सोलह मात्रा वाला चार चरणों का सममात्रिक छंद है कौन सा? प्रत्येक चरण में सोलह मात्रा वाला चार चरणों का सममात्रिक छंद है कौन सा? तो वो है आपका चौपाई छंद, ठीक है। टेन का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। किस छंद में 26 मात्राएं होती हैं तथा 14 से 12 पर जो है यति होती हैं? अभी स्टार्टिंग में मैंने बताया था ना ये क्वेश्चन, बताइए किस छंद में 26 मात्राएं होती हैं तथा 14 से 12 पर जो है यति होती है? बहुत अच्छे। वीडियो को लाइक कर दो सभी बच्चे। लाइक करने से क्या होता है, थोड़ा और लोगों के पास ये वीडियो पहुंचता है, ठीक है। और शेयर कर दो तो सभी के पास पहुंच ही जाएगा तुरंत। तो किस छंद में 26 मात्राएं होती हैं तथा 14 12 पर यति होती हैं? तो ये होता है आपका जो है गीतिका में होता है, ठीक है, गीतिका छंद में। चलिए, छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं? छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं? यति कहते हैं, ठीक है। चलिए, निम्न में सममात्रिक छंद का कौन सा उदाहरण है? बताएंगे सब लोग, निम्न में सममात्रिक छंद का कौन सा उदाहरण है? तो वो है आपका चौपाई। थर्टीन का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा छंद का प्रकार नहीं है इसमें? फोर्टीन का जवाब दीजिए, छंद का प्रकार नहीं है कौन सा? तो ये है आपका, ये है, ये है, दृष्टांत आपका नहीं है। ये बताइए क्या है, रस है कि अलंकार है? ये बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में सभी लोग छापिए। चलिए, छंद से संबंधित गणों की संख्या कितनी है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है और अभी मैंने स्टार्टिंग बता दिया कि छंद से संबंधित गणों की संख्या कितनी है, आठ है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे भाई, अगला प्रश्न चल आपकी स्क्रीन पे आ गया है, सभी लोग इसका आंसर करेंगे कि जिस छंद में चार चरण और प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं वह कहलाता है क्या? जिस छंद में चार चरण और प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं वह कहलाता है क्या?
चौपाई कहलाता है, ठीक है, चौपाई छंद। चलिए, छप्पई किस प्रकार का छंद है? छप्पई किस प्रकार का छंद है? छप्पई, छप्पई किस प्रकार का छंद है? सेवनटीन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। छप्पई जो है किस प्रकार का छंद है? तो ये विषम है आपका, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे। किस छंद का प्रथम व अंतिम शब्द एक सा होता है? किस छंद का प्रथम व अंतिम शब्द एक सा होता है? 18 का जवाब देने के प्रयास करेंगे सभी बच्चे। तो कुंडली आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, बहुत अच्छे भाई। चलिए, दोहा और चौपाई कौन से छंद हैं? दोहा और चौपाई कौन से छंद हैं? मात्रिक छंद हैं आपके, ठीक है। ये अभी डेढ़ बजे वाली क्लास में क्वेश्चन करवाया था, करवाया था कि नहीं करवाया था बताइए? यही बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन था, ठीक है। चलिए, बदऊ गुरुपद पदुम परागा सुरुचि सुवास सरस अनुरागा में कौन सा अलंकार है बताइए? सॉरी, छंद पूछा है यहाँ पे, अभी अलंकार की दो दिन पहले ही क्लास हुई थी, उसको नहीं देखे हो तो देख लेना आप लोग। तो यहाँ पे छंद होगा चौपाई छंद हो जाएगा, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे भाई। हरिगीतिका के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? हरिगीतिका के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, जबरदस्त प्रश्न है, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, एक एक प्रश्न को नोट कर लेना आप लोग, इससे बाहर नहीं आएगा क्वेश्चन, ये मेरी गारंटी है। तो हर गीतिका के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? कम से कम नोट्स बनाने के बाद तीन बार तो जरूर पढ़ना है आप लोग इसे, ठीक है। कोई भी चैप्टर हो कम से कम तीन बार जरूर पढ़ा करें। बुक्स हैं तो आप लोग तीन से चार बार जितनी बार मतलब हो सके उतनी बार उसे पढ़िए, रिवीजन करिए, उतनी ही बार आप लोग नई नई चीज़ें सीखेंगे जितनी बार आप लोग पढ़ेंगे बुक्स को। तो हरिगीतिका के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? अट्ठाईस होती हैं, ठीक है। चलिए, सुन सी सत्य असीस हमारी पूजही मन कामना तुम्हारी में छंद बताना है आपको, चौपाई छंद हो जाएगा, बहुत अच्छे। चलिए अगला प्रश्न, चौपाई छंद का पूर्व रूप क्या है? चौपाई छंद का पूर्व रूप क्या है? चौपाई छंद का पूर्व रूप क्या है? चौ चौपाई है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। किस छंद में चार से अधिक चरण होते हैं? किस छंद में चार से अधिक चरण होते हैं? किस छंद में चार से अधिक चरण होते हैं? तो ये होता है भाई छप्पे में, ठीक है। ट्वेंटी फोर का आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे भाई। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे, छंद शास्त्र के प्रणेता आचार्य माने जाते हैं कौन? छंद शास्त्र के प्रणेता आचार्य माने जाते हैं कौन?
अभी स्टार्टिंग में करवाया था ना वन लाइनर में, पिंगल माने जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनमें से जो है कौन सी छंद शास्त्र की प्रथम पुस्तक है? बहुत अच्छा प्रश्न। इनमें से कौन सी छंद शास्त्र की प्रथम पुस्तक है? तो वो है छंद सूत्र, जिसे छंद शास्त्र के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। चलिए, मात्रिक छंदों में मात्रा कितने प्रकार की होती है? मात्रिक छंदों में मात्रा कितने प्रकार की होती है? 27 का जवाब देने के प्रयास करेंगे सब बच्चे। मात्रिक छंदों में मात्रा कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की होती है, ठीक है। अभी मैंने बताया ना दीर्घ वाला। चलिए, वक्रोक्ति के विरोधी आचार्य हैं कौन? वक्रोक्ति के विरोधी आचार्य हैं विश्वनाथ हैं, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे। किस छंद में 12 और 7 की यति से कुल 19 मात्राएं होती हैं? किस छंद में 12 और 7 की यति से कुल 19 मात्राएं होती हैं? तो ये होती है बारहवें में, ठीक है, बहुत अच्छे। चलिए, शिल्पगत आधार पर जो है दोहे से उल्टा छंद है कौन सा? शिल्पगत आधार पर दोहे से उल्टा छंद है सोरठा छंद है आपका, ठीक है, वेरी गुड। चलिए, मंगल भवन अमंगल हारी द्रबहूं सो दशरथ हाजिर आजिर बिहारी में छंद आपको बताना है। <clears throat> थर्टी वन का जवाब दीजिए सभी बच्चे, बहुत अच्छे, सभी को गुड आफ्टरनून। थर्टी वन का बी आपका करेक्ट हो जाएगा, चौपाई छंद, ठीक है। चलिए, दोहा छंद में कितने चरण होते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोहा छंद में कितने चरण होते हैं बताएंगे सभी लोग? दोहा छंद में कितने चरण होते हैं? चार चरण होते हैं, ठीक है, बहुत अच्छे। चलिए, दी गई पंक्तियों के जो है छंद बताना है आपको, जैसे सुन सी सत्य आशीष हमारी पूजही मन कामना तुम्हारी में आपको छंद बताना है। चौपाई छंद हो जाएगा, वेरी गुड। चलिए, बहुत अच्छे भाई। अगला प्रश्न, छप्पे में जो है चरण होते हैं, छप्पे में चरण होते हैं, बताइए। ऑप्शन को पढ़िए फिर आप लोग बताइए अच्छे से इसका उत्तर। तो इसका जो है ये वाला सही हो जाएगा, प्रथम चार चरण रोला के और अंतिम दो चरण उल्लाला के, ठीक है, यही होते हैं छप्पे में चरण, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे। निम्न में जो है मात्रिक छंद है कौन? मात्रिक छंद थर्टी फाइव को जवाब दीजिए सभी बच्चे।
तो इसमें रोला, दोहा, चौपाई ये सब क्या है आपके, ये सभी मात्रिक छंद हैं, ठीक है। 35 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। केवल मात्रिक छंद किस विकल्प में है, छांटिए, ये वाले में, चौपाई, दोहा, रोला में है, ठीक है। चलिए ये वाले में, ठीक है। चलिए वार्णिक छंद बताइए, क्वालिटी आगे बिल्कुल सही है, भागिएगा मत आप लोग। सवाया ये वार्णिक छंद है आपका, ठीक है। चलिए आगे देखिए, इसमें चलिए क्वालिटी नहीं है, आगे मैं चलता हूँ यहाँ से। वार्णिक छंदों में कौन सा वार्णिक छंद है? वार्णिक छंदों में से कौन सा वार्णिक छंद है? ये उपेंद्र वज्रा, ठीक है। चलिए सोरठा के प्रथम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? सोरठा के प्रथम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? ग्यारह मात्राएं होती हैं, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। अवधि का निजी छंद है कौन सा? अवधि का निजी छंद है कौन सा? तो अवधि का निजी छंद है आपका छप्पय, फोर्टी टू का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गण में कितने वर्ण होते हैं? गण में कितने वर्ण होते हैं? तीन वर्ण होते हैं, ठीक है। तैंतालीस का सी ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। छंद शास्त्र में गति का अर्थ क्या है? छंद शास्त्र में गति का अर्थ क्या है? लय या प्रवाह होता है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न देखिए आपकी स्क्रीन पे आ गया है कि दोहा और रोला को मिलाने पर जो छंद बनता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं, क्या कहते हैं? कुंडलिया कहते हैं, ठीक है। बहुत अच्छे। चलिए छंद का प्राण है कौन सा? छंद का प्राण कौन सा है? तो वो आपका है तुक, ठीक है। छंद का प्राण अभी स्टार्टिंग में करवा दिया था आपको, ठीक है। छंद के चतुर्थांश को जो है कहते हैं क्या? छंद के चतुर्थांश को कहते हैं क्या? चरण कहते हैं। क्या कहते हैं? चरण। चलिए अट्ठाईस मात्राओं का छंद है कौन सा? अट्ठाईस मात्राओं का छंद कौन सा है बताइए। Very very most important question आपके एग्जाम के लिए। अट्ठाईस मात्राओं का छंद है कौन सा? तो वो है आपका हरिगीतिका, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। छंदों में जो है मात्रा का आशय क्या होता है? तो मात्रा का जो आशय होता है वो अक्षर के उच्चारण में लगने वाला काल होता है, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन, जो वर्ण या मात्रा की संख्या में से जो है नियमित हो उसे कहते हैं क्या? तो उसे कहते हैं क्या बताइए सभी बच्चे? छंद कहते हैं, ठीक है। सो फ्रेंड्स ये थी आज की छंद की क्लास और हिंदी टॉपिक वाइज की लास्ट क्लास। इसके बाद केवल प्रैक्टिस सेट चलेगी कल से, एक जून से केवल प्रैक्टिस सेट हम लगाएंगे हिंदी का, ठीक है, ताकि आपका जो है सब क्लियर हो जाएगा। जो चैप्टर्स आपका जो है वीक हो उसमें आप लोग अपने से खुद से काम करिए आप, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा उसमें आप लोग पढ़ाई करें। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास पे। चैनल को सब्सक्राइब अभी तक आप लोग नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाना, ताकि जो भी बीएड की अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। कुछ भी डाउट्स है तो आप लोग हमें इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम आईडी की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। तो वीडियो को लाइक कर देना और छोटा सा प्यारा सा कमेंट आज की क्लास के बारे, बारे में ज़रूर कर देना। Thank you so much, thanks for watching, bye bye, take care. Revision कर रहे हैं, मस्त रहें, खुश रहें।